आयरलैंड और भारत के बीच तीन मैचों की टी बीस सीरीज का पहला मुकाबला 18 अगस्त को खेला जाएगा। भारत ने हाल ही में वेस्टइंडीज दौरा खत्म किया है। टेस्ट और वनडे सीरीज में तो टीम ने शानदार जीत दर्ज की, लेकिन टी बीस सीरीज में भारत को तीन माइनस दो से हार झेलनी पड़ी। हार्दिक पांड्या को आयरलैंड दौरे में आराम दिया गया है, जिसके चलते जसप्रीत बुमराह टीम की कमान संभालने के लिए तैयार है। जसप्रीत बुमराह चोटिल रहने के चलते लंबे समय से टीम इंडिया से बाहर चल रहे थे। बीसीसीआई बुमराह की चोट को लेकर कोई जल्दबाजी नहीं करना चाहती थी, जिसके चलते बुमराह ने रिहैब में अपना पूरा समय लिया। वर्ल्ड कप और एशिया कप जैसे बड़े टूर्नामेंट से पहले बुमराह की वापसी टीम इंडिया के लिए शुभ संकेत है। प्रसिद्ध कृष्णा भी चोट के बाद इस दौरे से वापसी करने के लिए तैयार है। यशस्वी जायसवाल और तिलक वर्मा, जिन्होंने वेस्टइंडीज दौरे में शानदार खेल दिखाया, वह भी इस दौरे का हिस्सा है। वहीं आईपीएल स्टार रिंकू सिंह और जितेश शर्मा भी इस दौरे में नजर आएंगे। आयरलैंड के खिलाफ शुरू से ही भारत का दबदबा रहा है। आगामी सीरीज में भी टीम इंडिया जसप्रीत बुमराह की कप्तानी में शानदार खेल बरकरार।